हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप यूपी से हैं और आपने जेईई मेंस 2022 का एग्ज़ाम दिया है तो आपके पास जोसा के अलावा और कौन-कौन सी काउंसलिंग है जो आप अटेंड करके एक अच्छा कॉलेज ले सकते हैं, अगर आपकी रैंक अच्छी नहीं आई है तो भी। तो स्टूडेंट्स, आप अगर आपने अगर जेईई मेंस 2022 का एग्ज़ाम दिया है तो आपको जो, जोसा की काउंसलिंग अटेंड करनी चाहिए। जोसा की काउंसलिंग में आई आई टीज़, एन आई टीज़ और जी एफ टी I participate करती हैं और जी एफ टी I बहुत हाई रैंक पे भी लास्ट में मिल जाती हैं। तो स्टूडेंट्स, आपकी अगर रैंक 1 लाख से ज़्यादा भी है, 2 लाख के अंदर है, तो आप ज़रूर पार्टिसिपेट करें जोसा की काउंसलिंग। उसके बाद अगर आप यूपी से हैं तो आपके पास ए के टी यू की काउंसलिंग का ऑप्शन है। ए के टी यू के अलावा एस बी टी यू की काउंसलिंग का ऑप्शन है। एस बी टी यू एक बहुत ही अच्छा कॉलेज है जो पहले टॉप 5 में आता था ए के टी यू के और टॉप 5 में फर्स्ट रैंक पे था। स्टूडेंट, इसी तरह ट्रिपल एम यू टी भी है जो टॉप 5 ए के टी यू कॉलेज में आता था, लेकिन अब ट्रिपल एम यू टी हो गया, वो ए के टी यू से बाहर हो गया है और ये अपनी काउंसलिंग अब जेईई मेंस के थ्रू डायरेक्टली खुद कराता है। तो स्टूडेंट, इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन इनके वेबसाइट पे करना होगा। तो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे ट्रिपल एम यू टी के एडमिशन के बारे में, सीट्स कितनी है, ब्रांच कौन-कौन सी है और फीस कितनी है ट्रिपल एम यू टी की और कट ऑफ कितना जाता है ट्रिपल एम यू टी की। तो स्टूडेंट, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जब ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर लें स्टूडेंट, क्योंकि इसके बाद और हम अपडेट करेंगे आपको एस बी टी यू के बारे में और ए के टी यू की काउंसलिंग का डेट जैसे ही आ जाता है हम आपको इन्फॉर्म करेंगे किस तरीके से आपको काउंसलिंग करनी होगी, वन बाई वन हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। तो स्टूडेंट्स, अब हम बात कर लेते हैं ट्रिपल एम यू टी के सीट्स के बारे में। तो यहाँ पे जो सीट्स है वो ब्रांच जो है वो सिविल इंजीनियरिंग है। सिविल इंजीनियरिंग में 150 सीट है होम स्टेट के लिए, फ़ी वेवर 7 सीट है और अदर स्टेट के लिए 15 सीट है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में 150 सीट है और 7 fee waiver 15 other state. Electrical engineering 150 seat है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन 150 है, कंप्यूटर साइंस 225 सीट है और केमिकल इंजीनियरिंग 75 सीट्स है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 150 सीट है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फ़ीस के बारे में। तो हॉस्टलर की फ़ीस जो है वो एक लाख दस हज़ार रुपये है और डे स्कॉलर के लिए नब्बे हज़ार रुपये है। ये एक साल की फ़ीस है स्टूडेंट। स्टूडेंट, अगर हम सेमेस्टर वाइज बात करें तो आपको पहले सेमेस्टर में एक लाख दस हज़ार रुपये फ़ीस पे करना होगा अगर आप हॉस्टल लेते हैं, इसमें मेस की फ़ीस इंक्लूड नहीं है। और अगर आप डे स्कॉलर हैं तो आपको नाइन्टी थाउजेंड आपको जमा करना होगा। और अगर आप जब आप थर्ड सेमेस्टर में जाएंगे तो आपको सिर्फ छियानवे हज़ार छः सौ रुपये जमा करना होगा अगर आप अगर आप हॉस्टलर हैं। और अगर आप डे स्कॉलर हैं तो आपको सिर्फ इक्यासी हज़ार छः सौ रुपये जमा करने होंगे। नेक्स्ट आप देख सकते हैं यहाँ पे फिफ्थ सेमेस्टर का भी दिया हुआ है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फ़ीस का, ताकि आप वहाँ से जा कर के भी देख सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कट ऑफ के बारे में। तो कट ऑफ की अगर हम बात करें, कंप्यूटर साइंस की अगर हम बात करें तो कंप्यूटर साइंस जनरल कैटेगरी में पैंतालीस हज़ार तीन सौ रैंक तक गया था और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में इक्यावन हज़ार चालीस रैंक तक गया था और O B C N C L में चौवन हज़ार आठ सौ दस रैंक तक गया था और एस सी कैटेगरी में एक लाख बहत्तर हज़ार दो सौ दो रैंक तक गया था। और I T की अगर हम बात करें तो I T में पचपन हज़ार छः सौ अट्ठावन रैंक तक गया था जनरल कैटेगरी में और ई डब्ल्यू एस में बावन हज़ार नौ सौ छियानवे रैंक तक गया था और O B C N C L में सत्तावन हज़ार सात सौ पाँच रैंक तक गया था।
और एससी कैटेगरी में एक लाख इक्यासी हज़ार नौ सौ चार रैंक तक गया था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। नेक्स्ट हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन, तो जनरल कैटेगरी में अट्ठावन हज़ार नौ सौ छियानवे रैंक तक और ई डब्ल्यू एस में सड़सठ हज़ार नौ सौ रैंक तक, O B C N C L में सत्तर हज़ार तैंतीस रैंक तक और एस सी कैटेगरी में दो लाख पैंतालीस हज़ार बहत्तर रैंक तक। इलेक्ट्रिकल की अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी में तो पैंतालीस पचहत्तर हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रैंक तक और ई डब्ल्यू एस में सतहत्तर हज़ार चार सौ पचास, O B C N C L में बयासी बयासी हज़ार चार सौ चौबीस और एस सी में छब्बीस हज़ार दो लाख उनसठ हज़ार आठ सौ निन्यानवे। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी में तो अठासी हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रैंक तक और ई डब्ल्यू एस एक लाख एक लाख एक लाख आठ हज़ार नवासी रैंक तक और O B C N C L में एक लाख एक लाख छः हज़ार बत्तीस रैंक तक, एस सी कैटेगरी में तीन लाख छप्पन हज़ार तीन सौ अस्सी रैंक तक। अगर हम सिविल इंजीनियरिंग की बात करें तो निन्यानवे हज़ार चार सौ छियासी रैंक तक जनरल कैटेगरी को मिल गया था और ई डब्ल्यू एस एक लाख चार हज़ार छः सौ एक लाख चार हज़ार चार सौ पैंसठ रैंक तक ई डब्ल्यू एस में मिल गया था। O B C N C L में एक लाख ग्यारह हज़ार उनसठ रैंक तक मिल गया था। एस सी कैटेगरी में तीन लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ उनतालीस रैंक तक मिल गया था सिविल इंजीनियरिंग। और केमिकल इंजीनियरिंग की अगर हम बात करें तो जनरल कैटेगरी में एक लाख एक लाख एक हज़ार नौ सौ पैंसठ रैंक तक और ई डब्ल्यू एस में एक लाख चार हज़ार आठ सौ इकतालीस रैंक तक, O B C N C L में एक लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ उनहत्तर रैंक तक मिल गया था और एस सी कैटेगरी में तीन लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ अठहत्तर रैंक तक। तो स्टूडेंट्स ये कट ऑफ था होम स्टेट के लिए। तो स्टूडेंट जो भी स्टूडेंट अभी तक चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक कर ले ताकि जैसे ही मैं अपडेट करूँ आपके पास फ़ौरन अपडेट पहुँच जाए। Okay students, thank you.